ये पॉडकास्ट जागरूकता पैदा करने और ज्ञान फैलाने में मदद करने के लिए है। आपके स्वास्थ्य के बारे में सभी निर्णय आपके डॉक्टर से परामर्श के बाद ही किया जाना चाहिए। ये डॉक्टर का सलाह परामर्श का रिप्लेसमेंट नहीं है। आपको सर्दी खांसी आया है? आप श्योर हो कि ये Common cold है, Flu नहीं है? होम रेमेडी क्या काम करेगा? घर वाले नुस्खे आपको सर्दी से तो बचा सकते हैं, लेकिन Flu से नहीं। मैं एक फ्रेंड से बात कर रही थी जिसने एनुअल Flu शॉट नहीं लिया था। अभी वो बहुत ज़्यादा चिंता में था कि उसको बुखार तो आया है, वो नॉर्मल cold है या कि Flu है। प्रॉब्लम ये था कि हमारे काफ़ी सारे जगह पे डेटा अबाउट Flu मिलता नहीं है। ब्लड टेस्ट करने के लिए आपको गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जाना पड़ेगा, ये तो प्राइवेट में। जब सर्दी आता है तभी आपका नाक से पानी आ सकता है, नाक बंद हो सकता है, बहुत सारे छींके आ सकते हैं, खांसी शुरू हो सकती है, बुखार भी आ सकता है। आपको देखना पड़ेगा कि बुखार 100 से ज़्यादा आ रहा है कि नहीं। गले में भी आपको खिचखिच हो सकता है, गले में दर्द, सूखापन, सिर में दर्द, पूरा एकदम बदन टूट रहा है, ऐसा भी हो सकता है। आपको Common cold कभी भी हो सकता है, सर्दी खांसी कभी भी हो सकता है, लेकिन वो Flu है कि नहीं वो जांच के बाद ही पता चलता है। Weather condition, season change, allergy, आपका इम्यूनिटी, ये सब के ऊपर निर्भर करता है कि आपका cold या आपका जो कॉमन वाला जो सर्दी खांसी है वो कब होगा। आपको कैसा पता चलेगा कि ये cold है या Flu है? काफ़ी टाइम पे आपको ये पता चलना बहुत मुश्किल हो जाता है। आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए ये पता करने के लिए ये नॉर्मल सर्दी खांसी है या कि Flu है। बच्चे को जैसे कि खूब सारा पानी पिलाना चाहिए, खाना ठीक से खा रहा है कि नहीं देखना चाहिए, चिकन सूप देना अच्छी बात है, उसमें इम्यूनिटी बढ़ता है। गर्म पानी उबाल के थोड़ा सा ठंडा कर लीजिए, उसमें आप थोड़ा सा अदरक, नींबू के रस, हनी दैट इज़ शहद एंड तुलसी दे सकते हो और उसमें से जो लिक्विड होता है वो बना के बच्चे को पिला सकते हो। इससे गले में आराम आता है। जो भी स्मोकिंग करते हैं या कि घर पे कोई स्मोकिंग करता है तो जो नॉन स्मोकर भी है उसको सेकेंडरी स्मोक से नाक में प्रॉब्लम आ सकता है। नाक साफ़ करने वाले जो सिलिया टाइप आपका कवरिंग में है वो ख़राब हो जाता है और उसमें इन्फेक्शन होने का चांस बढ़ जाता है।
आपका ज़ुकाम में क्या क्या प्रॉब्लम ज़्यादा हो सकता है? कान में दर्द हो सकता है, इसको अक्यूट ओटाइटिस मीडिया बोलते हैं। ये कॉम्प्लिकेशन बच्चे में ज़्यादातर कॉमन है, लेकिन बड़े में भी हो सकते हैं। गले में खिचखिच, फैरिंजाइटिस कर सकते हैं, लैरिंजाइटिस भी हो सकता है, आपको खांसी ज़्यादा आ सकता है, गला बैठ सकता है। न्यूमोनिया एक सीरियस कॉम्प्लिकेशन है और उसके लिए आपको अर्जेंट हॉस्पिटल में जाना चाहिए और डॉक्टर दिखाना चाहिए। अक्यूट साइनसाइटिस जब आपके साइनस में इन्फेक्शन बैठ जाता है और उसके कारण बहुत प्रॉब्लम हो सकता है। आँख में दर्द, आँख में जब दर्द होता है या कि बहुत ज़्यादा ज़ुकाम के कारण आँख मुंह फूल जाता है, उसमें आपको तुरंत हॉस्पिटल या डॉक्टर के पास जाना चाहिए। एज़मा है तो आपको सर्दी, खांसी, ज़ुकाम, फ्लू सबसे बहुत शांति से बच के रहना चाहिए, क्योंकि उससे एज़मा के अटैक बढ़ सकता है। आप अपने प्रिवेंशन पे ध्यान रखिए, हैंड वॉशिंग पे ध्यान रखिए, इम्यूनिटी अप करके रखिए, हर वक्त ठीक से एक्सरसाइज कीजिए और हेल्दी डाइट मेंटेन कीजिए, तो आपका जो इम्यूनिटी है वो काफ़ी अच्छा रहेगा और आप काफ़ी सारे सर्दी खांसी ज़ुकाम से अपने आप को बचा सकते हो। आप सुन रहे थे डॉक्टर अमृता को हेल्थ वेल्थ ब्रिज पॉडकास्ट पे। ये एंकर पे होस्टेड है, एलेक्सा पे आप सुन सकते हो हर सुबह। आईट्यून्स, गूगल पॉडकास्ट पे सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने सेहत और दिमाग को दीजिए एक गिफ्ट हर सुबह।